नमस्कार, जोहार। आप देख रहे हैं दृष्टि नाव चैनल और रांची से मैं विजय दत्त पिंटू। गढ़वा में एक मंकी पॉक्स का संदिग्ध पाया गया है। बेहद चौंकाने वाली ये बात है, लेकिन जो लक्षण एक सात साल की टंडवा निवासी बच्ची में पाया गया है वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि मंकी पॉक्स के जो मरीजों में लक्षण पाए जाते हैं, उसी तरह के लक्षण उस बच्ची में पाए जा रहे हैं। हालांकि स्वास्थ्य विभाग में वहाँ के जो civil surgeon doctor Vimlesh ji हैं, उनके अनुसार उस बच्ची के ब्लड सैंपल को जांच के लिए पुणे में भेज दिया गया है, लेकिन चूंकि यह मामला बेहद संगीन है, इस कारण उस बच्ची को वहां के कोविड वार्ड में आइसोलेट करके रखा गया है। अब जिस तरह से हम इस बीमारी को फैलते हुए देख रहे हैं, हमें बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। इस दृष्टि नाव चैनल के माध्यम से मैं आप सभी राज्यवासियों से एक अपील करना चाहूँगा कि इस बीमारी के लक्षणों को और इसकी संक्रामकता को ध्यान में रखते हुए आप सभी एक एहतियात बरतें, मास्क जरूर से लगाएं, शारीरिक रूप से संपर्क में आने से बचें, क्योंकि शारीरिक रूप से संपर्क में आने के कारण ही यह बीमारी का संक्रमण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। हो सकता है कि वो बच्ची का जो लक्षण है वो जैसा लक्षण होता है मंकी पॉक्स का वैसा ही महसूस किया जा रहा हो। सकता है कि उसे कोई सामान्य चिकन पॉक्स जैसा ही बीमारी हो, मंकी पॉक्स नहीं हो। बावजूद उसके जिस प्रकार से हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में ये बीमारी फैल रही है, जैसे दक्षिण अफ्रीका से शुरू होते हुए मुंबई, बिहार और अब झारखंड तक में यहाँ से एक संदिग्ध पाया जा रहा है। तो यह बात बेहद गंभीर है, इसे लेकर हम आम जनों को भी बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। जिस प्रकार से हमने कोरोना की महासंक्रमण की दौर को देखा है, हमने देखा कि कैसे कोरोना का पहला दौर आया और दूसरा दौर जो डेल्टा वेरिएंट आया उसमें जो संक्रामकता थी वो इतनी भयावह थी जिसमें कि हजारों की संख्या में लोगों ने अपनी जान गंवाई। उसके बाद फिर ओमिक्रॉन वेरिएंट आया, माना कि वो डेल्टा की तरह उतना उसकी संक्रामकता का भयावह रूप नहीं आया, लेकिन संक्रामकता दर उसकी बहुत ज़्यादा थी। और उसके बाद अब ये मंकी पॉक्स बीमारी, तो जिस तरह का दौर चल रहा है संक्राम संक्रमण की वजह से हमारा शरीर का जो इम्यूनिटी क्षमता है, जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वो इन तरह के बीमारी के संक्रमण के दौर के होने के वजह से बहुत कम हो गई है। तो अगर हम सतर्क नहीं होते हैं तो हमारे शरीर का इम्यूनिटी अगर कमज़ोर है और ऐसे एक बेहद संक्रामक और बेहद ही खतरनाक किस्म का वायरस का अगर हमारे शरीर के ऊपर अटैक होता है तो कहीं भगवान न करे कि ऐसा किसी के साथ हो, लेकिन हमें इस बात को लेकर सचेत रहना होगा कि डेल्टा वेरिएंट में जो हम लोगों ने भयावहता झेली थी वैसी भयावहता फिर दोबारा देखने को ना मिले, इसके लिए हम लोगों को बचने का एकमात्र जो अपने हाथ में साधन है, जो हम लोग एक अच्छा एक स्वयं से उपाय कर सकते हैं, वो है सावधानी बरतना। एहतियात बरतें, सावधान रहें, दूसरों को भी जागरूक करें और इस प्रकार से इस बीमारी के संक्रामकता से बचने में ये बहुत कारगर साबित होगा। अगर आपको हमारी ये खबर अच्छी लगी तो कृपया लाइक कर दें, वहाँ रेड बटन होगा सब्सक्राइब का, उसे ज़रूर से दबाएं और इस खबर को शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी जागरूक किया जा सके।